हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर प्रणय कुमार और आज का ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपने क्लास 12th का एग्जाम तो दे दिया, लेकिन इसके बाद क्या कर सकते हैं हम लोग और क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर आज का टॉपिक यही है, what can we do after 12th exam, यानी कि 12th exam के बाद हम लोग क्या कर सकते हैं। वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए और इसमें मैं बताने जा रहा हूं ऐसी तीन चीजें जो आपके पर्सनैलिटी और करियर को चेंज कर सकती है। Three things can change your personality and career. याद रखिएगा, पर्सनैलिटी को चेंज करना भी बहुत ही जरूरी है, यही तो आपका व्यक्तित्व दिखाता है। तो क्या है वो तीन चीजें, जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के साथ, पॉइंट दर पॉइंट चलिए इसे समझते हैं। देखिए, सबसे पहले अब मैं लेकर के आता हूं आपको कि वो तीन पॉइंट क्या हैं और इस तीन पॉइंट पर भी डिस्कशन होगा, ठीक है, इसको अच्छे से समझना है। तो पहला जो पॉइंट है वो कह रहा है always keep reading and learning English. सबसे पहला पॉइंट कह रहा है कि हमेशा इंग्लिश को सीखते रहिए और पढ़ते रहिए, ठीक है, लर्निंग यानी कि सीखते रहिए, रीडिंग यानी कि पढ़ते रहिए। दूसरा पॉइंट ये है, make a habit of reading books in your daily routine, यानी कि एक हैबिट बनाइए, एक आदत बनाइए किताबों को पढ़ने का आपके डेली रूटीन में, यानी दिनचर्या में एक ऐसा आदत बनाइए कि आपको किताबें पढ़नी है। और तीसरा जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है develop your skills as well as get an additional degree. ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको मैं अंत में आपको बताने जा रहा हूं कि इसके लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं, कौन सी डिग्रीज आप ले सकते हैं और कैसे आपको स्किल को डेवलप कर सकते हैं, और वो भी फ्री, यानी कि कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। और ये जो है ना गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त डिग्रीज होंगी और, आ, स्किल इंडिया के थ्रू चलाया जा रहा कुछ प्रोग्राम भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए एक एक करके डिस्कशन करते हैं। देखिए, डिस्कशन में सबसे पहला पॉइंट जो है always keep reading and learning English. याद रखिएगा, ये जो लर्निंग इंग्लिश है ना, इसे आप कभी मत छोड़िएगा। आपने हो सकता है कि एक से दो साल तक आपने क्या पढ़ा, इंग्लिश को पढ़ा। इस इंग्लिश में पढ़ने के लिए आपको बहुत सारी चीजें करनी पड़ी होंगी। इसमें आपने जो है क्या किया होगा, ग्रामर पढ़ा होगा, पढ़ा होगा ना, इसमें ग्रामर पढ़ा होगा और आपकी क्लास में जो टेक्स्ट बुक चलती होंगी उस टेक्स्ट बुक को भी क्या किया होगा, पढ़ा होगा। लेकिन उसका उद्देश्य क्या था, उसका उद्देश्य केवल नंबर को उठाना था, लेकिन केवल नंबर गेन करना आपका उद्देश्य था। लेकिन अब जो आपको सीखना है वो आपको सीखना है अपने करियर को डेवलप करने के लिए और नॉलेज के लिए, ठीक है। अब तो एग्जाम आपने दे दिया, तो याद रहे, सबसे पहला काम आपको यही करना है। तो लर्निंग कैसे होगी इंग्लिश की, तो याद रखिएगा पहली बात तो इस चैनल को आप छोड़ करके जाएंगे नहीं। यहाँ पर क्या हुआ, ग्रामर की चीजें जब मैं डील करवाता हूं तो आप ये मत सोचिए कि वो क्लास ट्वेल्थ के लिए है। क्लास ट्वेल्थ के लिए तो बुक होगी, लेकिन ग्रामर जो होगा वो ग्रामर सबके लिए होगा। ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव डील करिए, आप ज्यादा से ज्यादा, आ, टेंस को समझिए, ठीक है, टेंस को समझिए और बहुत सारी चीजें आपको सीखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले आप जो है ना ऐसा कोशिश करिए कि हमको जो है कि चैनल को छोड़ना नहीं है और भी कई चैनल को पकड़ लेना है और डेली प्रैक्टिस करनी है इंग्लिश को सीखने के लिए, ठीक है। ये काम आपको करना है। और आगे मैं और भी इस पर बताऊंगा, लेकिन थोड़ा मैं बता दूं कि कीप, कीप रीडिंग, इसका मतलब क्या है, पढ़ना। यानी कि जो आपने टेक्स्ट बुक्स में पढ़ा था ना, वो तो आपने रटा था, याद किया था, लेकिन अब जो है ना एक लाइन बाय लाइन आप उसको पढ़िए और उसका हिंदी अर्थ निकालने का प्रयास करिए। आप डेली पढ़िए किताबों को। इसको अगर पढ़ना है, आप चाहते हैं कि मेरे पास सब्जेक्ट ही नहीं, मैं क्या पढ़ूं, तो आप जो है ना एलेवेंथ की जो किताब है, एलेवेंथ की किताब है रेनबो, रेनबो पार्ट वन, आप उसके प्रोज सेक्शन को पढ़ सकते हैं। प्रोज में कमाल के टॉपिक्स हैं, जैसे नालंदा के बारे में दिया गया है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के बारे में है, आर के नारायण के बारे में है, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको पढ़नी चाहिए। और इसके लिए भी मैंने Rainbow Rocket Course लेकर के आया है, जिसमें कि आपको लाइन बाय लाइन मैंने ऐसे ही पढ़ के बताया है और फेस टू फेस भी आया है। उसका जो चार्ज है सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये है, डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, रीडिंग करते रहना है और लर्निंग करना है। ये जो लर्निंग है ना काफी इंपॉर्टेंट है, आपको ग्रामर की हर चीजों को देखनी होंगी और सीखनी होंगी, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, एकदम इजी वे में शॉर्ट में आपको फटाफट बता रहे हैं। Make a habit of reading books in your daily life. अपने डेली लाइफ में, डेली रूटीन में आप जो है ना किताबों को पढ़ने का हैबिट डालिए। चाहे आप हिंदी की किताब ही क्यों ना पढ़ रहे हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, हिंदी भी पढ़िए आप, आराम से पढ़िए, हिंदी की किताबें पढ़िए। और अगर आपको लगता है कि आप इंग्लिश की किताबें पढ़ सकते हैं तो इंग्लिश की भी किताबें आप डेली पढ़िए। ये दोनों काम करिए। आज आप जितने भी सक्सेसफुल लोगों को देख रहे हैं ना, Adani, Ambani, Mark Zuckerberg, Elon Musk, जितने भी लोग हैं वो सभी किताब पढ़ते हैं, बुक्स पढ़ते हैं और वो डेली 500 पेजेस को पढ़ डालते हैं, ठीक है। तो आप जो है ना ये सब काम करिए, इसको स्टार्ट कर दीजिए आज से ही, संकल्प लीजिए कि आज से ये काम स्टार्ट करेंगे। अब पढ़ने से क्या होगा, आपके दिमाग में, आपके माइंड में जो वर्ड को ये सारा वर्ड वर्ड को काउंट करके उसको जो है तब्दील कर देता है आपके किसमें, अंडरस्टैंडिंग में। वो चीज़ आपका जो है ना डेवलप होगा और वो चीज़ जब डेवलप होगा तो आपको काफ़ी मदद मिलेगा। और वो जो स्क्रीनिंग टाइमिंग है ना, आप दिन रात जो मोबाइल पर गेम खेलते हैं ना, गेम, इस गेम खेलने की आदत को खत्म कर दीजिए, आप किताबें पढ़िए, ठीक है। मैंने भी दो किताबें लिखी हुई है, काफ़ी पाठकों के द्वारा सराहनीय रहा है। मेरा पहला किताब है पल दो पल का प्यार, जो एक उपन्यास है। उपन्यास मैंने बताया था किसे कहते हैं, नॉवेल को। और दूसरी किताब एक कहानी संग्रह है, यानी कि क्या है, शॉर्ट स्टोरी है, स्टोरी की किताब है। ये दोनों ही किताब देखिए, देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नाम है, यानी मैंने लिखा है। ये hard copy and soft copy दोनों में उपलब्ध है। आप अमेजॉन, अमेजॉन या फिर फ्लिपकार्ट से इस दोनों को आप ले सकते हैं। इसका भी जो लिंक होगा ना, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, इस दोनों ही किताब का। क्योंकि आप मुझसे कनेक्टेड हैं, मुझसे जुड़े हुए हैं, तो इन किताबों को जरूर पढ़िए। आपको जो है ना बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, आनंद आएगा। क्योंकि माइंड को अभी थोड़ा रिफ्रेशमेंट भी चाहिए। थोड़ा रिफ्रेशमेंट से क्या होता है कि दिमाग में जो प्रेशर था वो थोड़ा कम होता है। तो इन दोनों किताबों को आप पढ़ सकते हैं, फ्लिपकार्ट अमेजॉन दोनों पर उपलब्ध है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, यदि आप सर्च भी करेंगे Pranay kumar books तो आपको आसानी से मिल जाए, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम लोग चर्चा करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या था? Develop your skill as well as get an additional degree. अपने स्किल को सबसे पहली बात आप डेवलप करिए, यानी स्किल का मतलब क्या होता है, अपने कौशल को, अपने कौशल को आप डेवलप करिए, स्किल को डेवलप करिए और उसके साथ ही साथ एक additional degree भी लीजिए, क्योंकि ये खाली समय है, इस खाली समय में आप क्या करेंगे, तो आपको एक डिग्री भी अगर मिल जाए और आपका स्किल भी डेवलप हो जाए तो कितना मजा आ जाएगा। तो स्किल को डेवलप करने के लिए और डिग्री के लिए गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जा रहे कुछ स्कीम्स में आप इनरोल कर सकते हैं और डिग्री भी पा सकते हैं और अपने स्किल को भी डेवलप कर सकते हैं। इसमें सबसे जो अच्छा कोर्स है वो kyp का है, यानी कि कुशल युवा कार्यक्रम। ये kyp आपको जो है ना मात्र तीन महीने का कोर्स है, थ्री मंथ का कोर्स है, ठीक है, नब्बे दिनों का, अगर डेज की बात करें नाइन्टी डेज। और देखिए मेन मुद्दा क्या है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या है ना, ट्वेल्थ के एग्जाम के बाद सोचते हैं कि काश कि मैं जो है ना कंप्यूटर सीख लूं, क्योंकि कंप्यूटर का नॉलेज तो बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप हायर एजुकेशन में जाएंगे तो ऑनलाइन एग्जाम होगा, ऑनलाइन बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप अगर जो है ना जनरल ग्रेजुएशन भी करेंगे, अगर ग्रेजुएशन भी करेंगे तो आपको बोला जाएगा कि पीडीएफ में तब्दील करके यहाँ पर अपलोड करें, वो फाइल डाउनलोड करें, तो आप कैसे करेंगे। तो कंप्यूटर के लिए बहुत विद्यार्थी एडीसीए करते हैं और हजारों हजार रुपए देते हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट को, जबकि इसमें आपको सिर्फ कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज मिलेंगी, ठीक है, अब हो जाएंगे, ठीक है, कंप्यूटर चलाने के लिए। लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट के थ्रू सीधा कंप्यूटर सिखा दिया जाए और साथ ही साथ एक डिग्री भी, मान्यता प्राप्त डिग्री जो सीधे गवर्नमेंट आपको दे रही है, वो आपको मिल जाए तो कितना अच्छा होगा ना। इसके लिए मैं आपको एक कोर्स बता रहा हूं जो कि मैंने पहले भी चर्चा किया, kyp का। kyp मतलब कुशल युवा प्रोग्राम, ठीक है। इस कोर्स में आपको यही सर्टिफिकेट है। मैंने भी इस कोर्स को 2017 में किया था और याद रखिएगा 2017 ईस्वी में। और इसकी विशेषता ये है कि ये गवर्नमेंट करवा रही है, ठीक है। और इसमें आपको कोई भी शुल्क नहीं देना है, एब्सोल्युटली ये फ्री है। और इस कोर्स में क्या है कि आपको BSCIT यानी कंप्यूटर की नॉलेज तो होगी ही, आपको सॉफ्ट स्किल की भी और लैंग्वेज स्किल की भी, ये दोनों की जानकारी आपको दी जाएगी। यानी कि कोर्स तो एक ही है, इस कोर्स में आपको तीन कोर्स मिल रहे हैं, तो काफी जरूरी है और इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको ADCA या DCA इस सब में नहीं मिलेगा। दूसरी बात, आप एक बात याद रखिएगा, जब भी आप कोई कंप्यूटर की डिग्री ले रहे हैं, स्किल को डेवलप कर रहे हैं, तो याद रखिएगा आपको सिखा तो दिया जाता है, लेकिन जब वो सर्टिफिकेट दिया जाता है ना, तो वो सर्टिफिकेट में सिर्फ रजिस्ट्रेशन नंबर होता है। याद रखिएगा ये जरूरी नहीं है। जब आप गवर्नमेंट का एग्जाम जो है कि फुलफिल करेंगे, आपको फॉर्म भरेंगे, तो वहां पर आपको चाहिए सर्टिफिकेट नंबर, जो कि सर्टिफिकेट नंबर होना चाहिए उसमें, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं। तो आप देख सकते हैं ये kyp का, और यहाँ पर आपका जो है ना सर्टिफिकेट नंबर होगा, यही सर्टिफिकेट नंबर आप देंगे तभी आपका फॉर्म एक्सेप्ट होगा। और दूसरी बात याद रखिएगा, जहां से भी आप कोई भी कंप्यूटर का अगर कोर्स कर रहे हैं, वो SCVT से, NCVT से, यहां से मान्यता प्राप्त है कि नहीं है, तो वहां से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो SCVT से भी है, kyp से भी है, BSDM से भी है, यानी बिहार स्किल डेवलपमेंट मिशन। तो खैर इस सर्टिफिकेट का तो कोई तोड़ ही नहीं है, ये तो कमाल का कोर्स आपको जो है ना गवर्नमेंट करवा रही है और इसमें आपको स्किल को डेवलप करवाया जाएगा। और एक बात याद रखिएगा, आप जहां से भी kyp करें, याद रखिएगा उस सेंटर के बारे में आप पता करिए कि क्या वो वैल्यूएबल सेंटर है कि नहीं। वहां पर ऐसा नहीं कि डिग्री तो मिल रहा है लेकिन आपको स्किल नहीं दिया जा रहा, वहां पर क्लासेज नहीं हो रहे, वहां की व्यवस्था अच्छी नहीं है, तो वहां से मत करिएगा, ठीक है। तो मैं बता दूं कुर्सेला के लिए, कुर्सेला में जो सबसे अच्छा सेंटर है kyp का वो है Sanjeevani parivar, जहां पर मैं भी कार्यरत हूं, मैं भी आपको नॉलेज देता हूं। कई बार मुझसे आप मिले भी होंगे अगर यहाँ के एरिया के आप स्टूडेंट होंगे तो, और अगर आप बाहर के स्टूडेंट हैं तो सबसे पहले पता करिए कि kyp centre आपके जो है नज़दीक में कहाँ पर है, क्योंकि आपको डेली जाना होगा। और इसमें जो है ना आपको डेली चार आवर्स का जो है कि मौका मिलेगा सीखने का, जबकि आपको और सारे कोर्सेज में सिर्फ एक आवर्स का जो है कि मिलता है। ये काफी जरूरी है। तो ये तीन चीजें आप याद रखिएगा जो मैंने बताया आपको, ये तीन चीज कि आपको सदैव याद रखना है और इसको आज से डेवलप करना है कि आपको किताबें पढ़ते रहना है, इंग्लिश सीखते रहना है और किताबें आपको पढ़नी है, हिंदी हो या इंग्लिश हो, उसको डेली हैबिट में बना लेना है और स्किल को डेवलप करना है और साथ ही साथ एक डिग्री भी लेना है। याद रखिएगा, देखिए पहले मैंने क्या कहा, पहले स्किल को डेवलप करना है as well as additional degree. तो सबसे पहले स्किल को डेवलप करिए। अगर इसमें आपको स्पोकन करने का मौका मिलता है तो ये भी जरूर करिए। तो ये सब स्किल हैं, इसको डेवलप करिए, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा। अगर वीडियो आपके हेल्प में आया है ना तो इसे दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। आगे और भी निरंतर कई वीडियोस आएंगे जो आपके लिए भी हेल्पफुल होंगे, इसलिए चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में।